साथ्यों नए भारत के सामने एक ऐसी चुनोती भी है जिस पर अगर अभी ध्यान नहीं दिया गया तो भारत के युवाओं का आज की पिड़ी का बहुत नुक्षान हो सकता है आपका आज गुमरा हो जाएगा और आपकी आने वाली कल अंदेरे में सिमड जाएगी दोस्तों इसलिए अभी से जांगना जरूरी है आज कल हमारे देश में मुप्त की रेवडी बाटकर वोट बटोरे का कल्चर लाने की बर्सक कोशिश हो रही है ये रेवडी कल्चर देश के विकास के लिए बहुत गातक है इस रेवडी कल्चर से देश के लोगों को और खास करके मेरे युवाओं को बहुत सावधान रहने की जरुरत है रेविडी कल्चर वाले कभी आपके लिए नए एक्स्प्रेस वे नहीं बनाएंगे नए एरपोर्ट या डिफ्वेंट्स कोरिडोर नहीं बनवाएंगे रेविडी कल्चर वालों को लगता है कि जनता जनारदन को मुप्त की रेविडी बाढ़ कर उने खरीद लेंगे हमें मिलकर उनकी सोच को हराना है रेविडी कल्चर को देश की राजनीती से हटाना है साथियों रेविडी कल्चर से अलग हम देश में रोड बनाकर नए रेल रूट बनाकर लोगों की आकांचाओं को पूरा करने का काम कर रहे हम गरीबों के लिए करोडों पक्के घर बना रहे हैं दसकों से अधूरी सीन्चाई परियोजनाई पूरी कर रहे हैं छोटे बड़े अनेक देम बना रहे हैं नए नए बिजली के कार खाने लगवा रहे हैं ताकि गरीब का किसान का जीवन आसान बने और मेरे देश के नवजवानों का आने वाला भविश अंद्रकार में डूब न जाए साथियों इस काम में मेहनद पड़ती है दिन रात खटना पड़ता है खुद को जनता की सेवा के लिए समर्भित करना होता है मुझे खुशी है कि देश में जहां भी हमारी डबल इंजीन की सरकार है वो विकात के लिए इतनी मेहनद कर रही है डबल इंजीन की सरकार मुप्त की रेवडी पांटने का सौटकट नहीं अपना रही डबल इंजीन की सरकार मेहनद करके राज के भविश को बहतर बनाने में जूती है